1 जनवरी 2023 से पूरे भारत देश में छह बड़े नियम लागू होने जा रहे हैं, जिनका असर सीधा लोगों की जेब पर पड़ने वाला है। दोस्तों, इस वीडियो के माध्यम से हम आपको एक एक नियम के बारे में बताएँगे कि कौन से नियम बदलने जा रहे हैं और किस नियम से किस पर क्या प्रभाव पड़ने वाला है। सिलेंडर, बिजली, पेंशन, गाड़ी और भी कई बड़े नियम हैं जिनके बारे में हम आपको स्टेप बाय स्टेप जानकारी देने जा रहे हैं। अगर आप भी यह छह बड़े नियम जानना चाहते हैं तो आप कृपया हमारे साथ अंत तक बने रहेगा, वीडियो को देखते रहेगा। किस नियम से क्या हानि क्या लाभ होने वाला है, वे तमाम जानकारी आपको देने जा रहे हैं। आपसे हमारा निवेदन है कि अगर आपने अभी तक वीडियो को लाइक नहीं किया है तो वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करिएगा। चैनल पर आप पहली बार आए हैं तो चैनल को आप जरूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा। चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। 1 जनवरी 2023 से भारत सरकार कई बड़े नियम बदलने जा रही है, जिसका असर सीधा लोगों की जेब पर पड़ने वाला है। अब यहाँ पर किस नियम से क्या हानि होने वाली है, क्या लाभ होने वाले हैं, आप इन सभी नियमों को जानने के बाद स्वयं भी दोस्तों आप अनुमान लगा पाएँगे। हर महीने की एक तारीख को सरकार द्वारा किसी न किसी नियम में बदलाव किया जाता है। अगर आप सोशल मीडिया पर एक्टिव रहते हैं तो आपको भी ज्ञात होगा, अगर आप नहीं जानते हैं तो आपको बता दें कि हर महीने की पहली तारीख को, चाहे वह कोई सा भी मंथ हो, किसी न किसी नियम में बदलाव किया जाता है। उसी तरह से इस बार भी नए साल पर कई बड़े नियम बदलने जा रहे हैं। यानी कि दोस्तों, दिसंबर माह चल रहा है और कुछ ही दिनों बाद, यानी कि करीब 11 दिन बाद 2023 शुरू हो जाएगा, यानी कि नया नया साल शुरू हो जाएगा, जिसमें आपको कई बड़े नियम देखने को मिलेंगे, कई नियम लागू होंगे और कई बड़े नियमों में बदलाव किया जाएगा। अब दोस्तों, इन नियमों से क्या लाभ क्या हानि होने वाली है उसके बारे में हम आपको यहाँ पर जानकारी देने जा रहे हैं। चलिए सबसे पहले बात करते हैं नियम नंबर एक की। तो यहाँ पर जो पहला नियम है वह है दोस्तों आपकी गाड़ी को लेकर, यानी कि नए साल में गाड़ी खरीदने वालों को बड़ा झटका लगने वाला है। अगर आप भी कोई नई गाड़ी खरीदने का नई गाड़ी खरीदने का प्लान कर रहे हैं तो आप इस जानकारी को जरूर देखिएगा। देखिए, मारुति सुजुकी Hyundai motor, Tata Motors, Mercedes Benz, Audi, Renault, Kia India और एमजी मोटर ने 1 जनवरी 2023 से कीमतों में बढ़ोतरी की घोषणा कर दी है। यानी कि जितनी भी कंपनियों की गाड़ी हैं उन सभी की जो प्राइस है उनको बढ़ाने की जो घोषणा है वह कर दी गई है। आपको बता दें कि होंडा कार्स ने कार के दाम में तीस हजार रुपये का इजाफा कर दिया है। यानी कि अभी होया नहीं है, 1 जनवरी 2023 से हो जाएगा, लेकिन इसकी जो घोषणा है वह पहले ही हो चुकी है। वहीं टाटा मोटर्स अपनी कमर्शियल गाड़ियों की कीमत 2 जनवरी 2023 से बढ़ाने की घोषणा की है। वहीं दोस्तों अब बात करते हैं नियम नंबर दो। नियम दो, नियम नंबर दो में बताया गया है कि ज़्यादातर महीने की पहली तारीख या पहले सप्ताह में सीएनजी और पीएनजी की कीमतों में बदलाव होता है। यानी कि जो सीएनजी गैस होती है और पीएन, पीएनजी गैस होती है उनमें कीमतों में घटती और बढ़ती, यानी कि घट भी जाते हैं और दोस्तों बढ़ोतरी भी हो जाती है। वहीं कम सीरियल सिलेंडरों की कीमतें नवंबर 2022 की शुरुआत में घटाई गई थी। हालाँकि घरेलू एलपीजी गैस सिलेंडर की कीमतों में कोई भी बदलाव नहीं किया गया था। दिल्ली और मुंबई में महीने की शुरुआती सप्ताह में पेट्रोलियम कंपनी गैस के दाम में बदलाव करती है। हालाँकि पिछले कुछ महीनों में दिल्ली एनसीआर और मुंबई में सीएनजी और पीएनजी के रेट में बढ़ोतरी ही देखने को मिली है, बढ़ोतरी ही हुई है। अब बात करते हैं नियम नंबर तीन। नियम नंबर तीन में बताया गया है कि भारत देश में पैकिंग के लिए नए नियम 1 जनवरी 2023 से लागू होने जा रहे हैं। यानी कि जैसे कि आप दूध, चाय, बिस्किट, खाने वाली जो भी चीज़ें हैं वह पैकिंग में होकर आती है, आप भी उनका यूज करते होंगे। तो यहाँ पर पैकिंग को लेकर नए नियम लागू होने जा रहे हैं जो कि 1 जनवरी 2023 से लागू हो जाएँगे। अब पैकिंग के क्या नियम हैं वह भी आप यहाँ पर जान लीजिए। भारत में आने वाले पैकेट की चीज़ें जैसे दूध, चाय, बिस्किट, खाने वाला तेल, आटा, पानी की बोतल, कैट फूड्स, दाल, अनाज, सीमेंट, ब्रेड एवं डिटर्जेंट जैसी आइटम की पैकिंग पर सरकार ने नए नियम लागू करने, यानी कि नए नियम लागू होने जा रही हैं। अब दोस्तों, इन सभी पैकिंग वाले सामानों में आपको दो तरह के प्राइस देखने को मिलेंगे। अब वह दो प्राइस कौन से हैं वह आप यहाँ पर जान लीजिए। एक प्राइस पर कंटिन्यूटी के हिसाब से, कंटिन्यूटी के हिसाब से और दूसरी जो प्राइस होंगे वह कॉम्बो पैक के हिसाब से निर्धारित होगा। उदाहरण के लिए जैसे पाँच किलो आटे के पैकेज, पैकेट पर, इनके पाँच किलो वाले आटे के पैकेट का मूल्य क्या मूल्य है और एक किलो आटे का मूल्य क्या है, यह दोनों मूल्य उस पर प्रिंट होंगे। यानी कि एक किलो के कितने रेट हैं और दो पाँच किलो के कितने रेट हैं, वह अलग-अलग आपको देखने को प्राप्त होंगे। वहीं नियम नंबर चार, अब नियम नंबर चार में बताया गया है कि भारत में कार निर्माताओं कंपनियों के लिए भी नए नियम लागू किए जाएँगे। अब दोस्तों, कारों में छह एयर बैग लगाना अनिवार्य हो जाएगा, यानी कि प्रति सीट पर एयर बैग लगाना होगा। और पहले यह नियम भारत सरकार में ही लागू, यानी कि भारत सरकार ही इसको लागू करने जा रही है। अदर जो कंट्री है उनसे पहले ही भारत सरकार द्वारा यह नियम लागू होने जा रहा है, परंतु इसकी डेट बढ़ाकर अब 2023 अक्टूबर में लागू करने जा रही है। ट्रेवल कर रहे यात्रियों की सुरक्षा को ध्यान में रखते हुए भारत सरकार ने इस तरह बड़ा कदम उठाते हुए कार में छह एयर बैग लगाने के लिए नए नियम की घोषणा कर दी है, जिससे कि यात्रियों को कोई भी परेशानी नहीं हो। आप सभी जानते हैं कि काफ़ी एक्सीडेंट हो जाते हैं और दोस्तों उसमें जो सीटें होती हैं उनमें एयर बैग नहीं होते, जिससे कि काफ़ी चोट या फिर कोई भारी दुर्घटना हो जाती है। तो इसके बचाव के लिए प्रति सीट पर एयर बैग लगाने की जो घोषणा है वह सरकार द्वारा, भारत सरकार द्वारा कर दी गई है, जिससे कि यात्री महफूज रह सकें और सुकल मंगल से अपनी जो यात्राएँ हैं वह कर सकें, कुशल मंगल से अपनी यात्राएँ कर सकें।
अब नियम नंबर पाँच। देखिए दोस्तों, हरियाणा सरकार ने एक बड़ी घोषणा की है कि आप हर महीने बिजली का बिल, यानी कि अब हर महीने बिजली का बिल ग्राहकों को दिया जाएगा। हालाँकि पहले क्या होता था कि हरियाणा के जितने निवासी हैं, हरियाणा में दो महीने पर ग्राहकों को बिजली बिल दिया जाता था, परंतु इन नियमों में बदलाव करके अब हरियाणा के ग्राहकों को हर महीने बिजली का बिल मिल पाएगा। यह नियम 1 जनवरी 2023 से लागू हो जाएगा। शुरुआत में हरियाणा सरकार पंचकुला, अंबाला, करनाल, गुरुग्राम और फरीदाबाद से शुरू करेगी। अब चलते हैं नेक्स्ट नियम की ओर, नियम नंबर छः यानी कि लास्ट। तो इसमें बताया गया है कि बुंदेलखंड एक्सप्रेस वे पर 31 दिसंबर के बाद से टोल टैक्स लेना शुरू कर दिया जाएगा। हल्के वाहनों, कार, वैन पर लगभग छः सौ दस रुपये का टोल टैक्स लिया जाएगा। और वहीं दूसरी तरफ हल्के कमर्शियल व्हील व्हीकल जो वाहन होंगे या मिनी बस पर नौ सौ नौ सौ पैंसठ रुपये का टोल टैक्स लिया जाएगा। बस और ट्रक पर उन्नीस सौ पैंतीस रुपये का टोल टैक्स लगेगा। वहीं बुंदेलखंड एक्सप्रेसवे की लंबाई करीब 300 किलोमीटर की है। तो दोस्तों, यहाँ पर जो छह बड़े नियम थे वह यात्रियों से लेकर गैस सिलेंडर और आपकी नई गाड़ियों की जो भी नियम सरकार द्वारा लागू होने जा रहे हैं, बदलाव करने जा रही है सरकार, वह सभी नियम हमने आपको बता दिए हैं। दोस्तों, इन नियमों से आपको क्या हानि होने वाली है, क्या लाभ होने वाला है, वह आप स्वयं ही जान सकते हैं। साथ ही साथ दोस्तों, अगर आपका कोई भी सवाल है तो आप सवाल कर सकते हैं, क्या यह छह नियम सरकार द्वारा आपके लिए सही लागू किए जा रहे हैं या फिर आपका क्या मत है, आप हमें कमेंट बॉक्स में जाकर जरूर बताइएगा। आपसे हमारा निवेदन है कि अगर आपने वीडियो को लाइक नहीं किया है तो वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, शेयर करिएगा। चैनल पर यदि आप पहली बार आए हैं तो चैनल को भी आप जरूर सब्सक्राइब कर दीजिएगा। आप चाहते हैं आपसे इजाज़त और मिलते हैं दोस्तों आपको नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।